Exercise five up 5.9 सबसे पहले तो इसमें से ये क्वेश्चंस रिमूव कर देने हैं। डी ई आई जे यानी ये लास्ट के चार, तीनों पार्ट्स में ही लास्ट के चार चार क्वेश्चंस रिमूव कर देने हैं, ये एग्ज़ाम में नहीं आएँगे। बारह क्वेश्चन हो गए ये। जिस तरीके से एक्सरसाइज 5.6 में मल्टीप्लाई थी, ये बिल्कुल वैसे है, सिर्फ इसमें एक छोटा सा स्टेप एक्स्ट्रा है। ये है क्वेश्चन, बस वो स्टेप क्या है, वो स्टेप है डिवाइड के साइन को पहले तो आपको मल्टीप्लाई का साइन बनाना है, और जब मल्टीप्लाई का साइन बन जाए तो उसके बाद वाला जो फ्रैक्शन है उसका रेसिप्रोकल कर देना है। रेसिप्रोकल यानी न्यूमरेटर ऊपर डिनोमिनेटर नीचे, उसका उल्टा कर देना है, बस यही स्टेप है। उसके बाद जैसे आपने 5.6 में लिखा, समझा आपने, बिल्कुल वैसे ही है। तो फोर का फोर, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, अब इसे मल्टीप्लाई बनाया तो इसका रेसिप्रोकल थ्री ऊपर चला गया, वन नीचे, बस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और नीचे वन है, उसे शो करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से इसका एफ पार्ट देखिए, सिक्स का सिक्स लिखा, डिवाइड को बनाया मल्टीप्लाई, थ्री अपॉन फोर का थ्री उल्टा, क्योंकि इसे मल्टीप्लाई बनाया तो ये उल्टा हो जाएगा, फोर ऊपर थ्री नीचे, ठीक है। अब थ्री से सिक्स डिवाइड हो जाएगा दो बार में, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू फोर ज़ा एट, ठीक है। इसी तरीके से इसका सेकंड क्वेश्चन है। फर्स्ट वाले नंबर या फ्रैक्शन जो भी दिया है उसको एज इट इज़ उतारना है, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाना है और उसके बाद वाला जो फ्रैक्शन है उसका रेसिप्रोकल करना है, पहले वाले का कभी नहीं करना, बाद वाले का ही करना है। तो रेसिप्रोकल करने के लिए न्यूमरेटर नीचे डिनोमिनेटर ऊपर, फोर दिया था, फोर नीचे चला जाएगा, जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे वन होता है, तो ये फोर अपॉन वन था, फोर अपॉन वन था, इसे जब उल्टा कर देंगे तो ये वन अपॉन फोर हो जाएगा और सामने सामने मल्टीप्लाई, एट वन ज़ा एट, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। इसी तरीके से थ्री अपॉन फाइव उतारा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया और ट्वेंटी वन अपॉन वन था ये, अब ये पलट गया, वन ऊपर ट्वेंटी वन नीचे। अब हम देखिए थ्री से ट्वेंटी वन को डिवाइड कर सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, अब ऊपर बचा वन, वन वन ज़ा वन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। एटीन अपॉन सेवन को हमने एज इट इज़ उतारा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया और इसका रेसिप्रोकल, तो जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसका नीचे वन होता है डिनोमिनेटर। अब इसका रेसिप्रोकल करेंगे, वन अपॉन सिक्स आ गया और देखिए सिक्स और एटीन डिवाइड हो सकता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और सामने सामने मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री, सेवन वन ज़ा सेवन।
अब देखिए ये वाला question, three upon eight divide का साइन है, मल्टीप्लाई बनाया, इसका रेसिप्रोकल। अब सामने सामने मल्टीप्लाई होगी, थ्री वन ज़ा थ्री और एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। इसी तरीके से टू अपॉन फाइव लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, इसका रेसिप्रोकल किया वन अपॉन टू, टू से टू डिवाइड हो जाएगा और वन अपॉन फाइव बचा। थ्री अपॉन फाइव लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, थर्टी फाइव का थर्टी फाइव लिखा, सॉरी थर्टी फाइव का रेसिप्रोकल हो जाएगा, थर्टी फाइव ऊपर है तो नीचे आ जाएगा और डिनोमिनेटर जो नीचे था वन वो ऊपर चला जाएगा। बस अब सामने सामने मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और टू सेवनटीन। अब देखिए इसका थर्ड क्वेश्चन, फिर वैसे ही है ये भी, वन अपॉइंट टू लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया और इसका रेसिप्रोकल, तो सिक्सटीन ऊपर जाएगा और फाइव नीचे। अब टू से सिक्सटीन डिवाइड हो जाएगा, टू वन सा टू, टू एट सा सिक्सटीन और सामने सामने मल्टीप्लाई, वन एट सा एट, वन फाइव सा फाइव। इसी तरीके से ये फाइव अपॉन नाइन डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, टू अपॉन फाइव है, फाइव अपॉन टू आ जाएगा और सामने सामने मल्टीप्लाई, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, नाइन टू ज़ा एटीन। वन अपॉन टू डिवाइड को मल्टीप्लाई बनाया, एट ऊपर फाइव नीचे, टू से एट को डिवाइड करेंगे, टू फोर ज़ा एट, वन फोर ज़ा फोर और फाइव वन ज़ा फाइव। सिक्स अपॉन सेवन लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, इसका रेसिप्रोकल किया और टू से डिवाइड हो जाएगा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन। वन अपॉन थ्री लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया, इसका रेसिप्रोकल किया तो वन नीचे शो करने की ज़रूरत नहीं है, थ्री से थ्री पूरी तरह डिवाइड हो गया और वन वन ज़ा वन। थ्री अपॉन फाइव लिखा, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई बनाया और इसका रेसिप्रोकल करेंगे, फाइव से फाइव पूरी तरह डिवाइड हो गया, थ्री वन ज़ा थ्री।